हेलो दोस्तों, Rana Classes में आपका स्वागत है। तो आज मैं आपको G S two paper two 64वीं BPSC MAINS के लिए GUESS QUESTION लाया था। तो इस वीडियो को शुरू से अंत तक देखें, पसंद आने पर लाइक, नए लोग सब्सक्राइब और बेल का आइकन बटन दबाना ना भूलें। तो सबसे पहले ये जानना है कि जी एस टू पेपर में तीन खंड होते हैं, तीन खंड से परीक्षाओं में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। पहला खंड जो होता है वो आपको सिविक्स नागरिक होता है, भारतीय संविधान होता है। दूसरा खंड जो होता है आपको भूगोल और इकोनॉमिक्स होता है, और तीसरा खंड साइंस होता है। तो पहला तथा दूसरा खंड से प्रत्येक प्रश्न के लिए अड़तीस अड़तीस अंक रहते हैं और तीसरे प्रत्येक प्रश्न से छत्तीस छत्तीस नंबर के। तो आपके टोटल है जो कि आठ प्रश्न लिखने होते हैं। फर्स्ट खंड एक और खंड दो में तीन तीन और खंड तीसरे में दो प्रश्न, टोटल आठ प्रश्न आपको लिखने हैं। और अधिकतम जो उत्तर है जो कि आपको तीन सौ से चार शब्दों के अंदर ही लिखें, इससे ज़्यादा भी लिख सकते हैं, लेकिन एक क्राइटेरिया जितना कम लिखें और पॉइंट वाइज लिखें और जो क्वेश्चन पूछ रहा है उसी के अनुसार लिखने पर ज़्यादा मार्क्स मिलता है। अगर आप क्वेश्चन के अनुसार बाहर लिख रहे हैं छः सौ शब्दों में तो नंबर है जो कि आपको, आपको काफ़ी कम मिलता है। तो ये तीन सौ नंबर की परीक्षा होती है, तीन घंटे का समय होता है। तो खंड का का देखते हैं कि तो पहला क्वेश्चन है, भारतीय संघात्मक व्यवस्था में केंद्र तथा राज्यों के मध्य तनाव के क्षेत्रों का विश्लेषण कीजिए। वर्तमान समय में संघीय सरकार तथा बिहार राज्य के मध्य संबंधों का वर्णन कीजिए। तो ये क्वेश्चन है जो कि खासकर, अ, आपको विश्लेषण ज़्यादा चांसेस है, क्योंकि अभी जो है बिहार में खासकर वो, अ, जो संबंध है, जो क्योंकि यहाँ भी वही सरकार सत्तारूढ़ दल की है जो केंद्र में है, तो इसकी संभावना काफ़ी है। और ये जो भारतीय संघात्मक व्यवस्था, ये आपको ओवरऑल वर्णन करना है कि केंद्र तथा मा-, राज्यों के मध्य तनाव के क्षेत्रों, क्योंकि अभी जो वर्तमान में है वो तनाव नहीं होगी, क्योंकि ये किस सत्तारूढ़ दल हैं केंद्र और राज्य में। फिर दूसरा है, सामान्य परिस्थिति में राज्यपाल संवैधानिक कार्यपालक के रूप में कार्य करता है, किंतु, किंतु संवैधानिक संकट की स्थिति में वह एक शक्तिशाली और प्रभावी कार्यपालक हो सकता है। फिर भी भारतीय राजनीति में राज्यपाल का पद हमेशा विवादास्पद रहा। प्रमुख उदाहरणों के साथ कथन का आलोचनात्मक परीक्षण किए। तो इसी तरह के बीपीएससी में प्रश्न पूछे जाने लगे। अब सीधा ये नहीं पूछा जाता राज्यपाल के कार्य एवं शक्तियों का वर्णन करें, इस तरह का क्वेश्चन नहीं रहे। इसका अर्थ ये हुआ कि आपको जनरली ये देखा जाता है कि राज्यपाल तो संवैधानिक कार्यपालक के रूप में कार्य करता है, लेकिन जब संवैधानिक संकट की स्थिति में एक शक्तिशाली और प्रभावी कार्यपालक हो सकता, फिर भी रहे जो कि राज्यपाल का पद क्यों है जो कि हमेशा विवादास्पद रहा है। तो जनरली जब भी देखे होंगे, जब नई सरकारें जब बनती है और जहाँ पर गठन पूर्ण बहुमत नहीं मिलता, वहाँ पर इनका जनरली देखा गया है राज्यपाल का विवादास्पद रहा है। जिसके कई सारे आपको उदाहरण देने हैं, चाहे वो बिहार के हों, चाहे कर्नाटक के हों, चाहे अन्य राज्यों में जो खासकर विवादास्पद रहा, उसके उदाहरण आप जितना दीजिएगा खासकर पाँच से दस वर्षों के बीच में, तो नंबर आपको अच्छे मिलेंगे। तीसरा है, अधिकार और कर्तव्य अविभाज्य है और इसे अलग नहीं किया जा सकता। भारत के मूल संविधान में मौलिक अधिकारों का प्रावधान तो किया गया था, परंतु मूल कर्तव्यों के संबंध में कोई बात नहीं की गई थी। बयालीसवें संविधान संशोधन द्वारा इसे किस प्रकार संतुलित करने का प्रयास किया गया? तो आपको पहले तो इसे मतलब है जो कि अधिकार और कर्तव्य है जो कि समानता आपको देना है कि इसे अलग नहीं किया, लेकिन है जो कि मौलिक अधिकारों को तो है जो कि संविधान में जोड़ा, परंतु इस संबंध में कोई बात नहीं किया गया मूल कर्तव्य के बारे में, तो उसका वर्णन आपको करना है और संतुलित जो प्रयास किया गया बयालीसवें संशोधन उसका वर्णन करना है। फिर चौथा प्रश्न है, संविधान संशोधन के व्यावहारिक प्रावधानों ने जहाँ एक ओर इसे जीवंत बनाए रखा है, वहीं खतरा इस बात का भी है कि एक सीमा से अधिक लचीलापन संविधान के मूल चरित्र को ही परिवर्तित कर सकता, आलोचनात्मक परीक्षण करें। तो आपने देखा होगा कि चारों क्वेश्चन लंबे लंबे हैं और इसका जो अगर अगर आप ध्यान से नहीं पढ़े तो इसका अर्थ का अनर्थ भी हो सकता है। तो इसको आपको इस तरह के क्वेश्चन आपको बनाने पड़ेंगे और इसके आंसर खुद ही सॉल्व बनाने पर। संविधान संशोधन के व्यवहारिक प्रावधानों ने जहाँ इसको है जो कि जीवन वही खतरा है, मतलब जो संविधान संशोधन कभी कभी गैर जरूरी जो हो जाता है उसके लिए भी है। और और एक सीमा तक है जो कि लचीलापन मतलब लो है कि किसी भी मुद्दा हुआ तो उसको संविधान संशोधन कर देना है। तो इसको आपको आलोचनात्मक परीक्षण करना है। हाल ही फिलहाल के कई उदाहरण भी आपको राज्य स्टेट और में कई संविधान संशोधन जो हुए हैं उसके आलोक में कर सकते हैं। तो ये हो गया आपको सिविक्स के चार क्वेश्चन, इसमें आपको तीन क्वेश्चन आए आएंगे। फिर अब आते हैं पांचवा खंड खा जो इकोनॉमिक्स और भूगोल से है। तो बिहार की नदी घाटी परियोजनाओं का उल्लेख करते इसकी संभावनाओं पर एक टिप्पणी लिखें। तो मतलब बिहार की नदी घाटी परियोजनाएं हैं उसके बारे में आपको उल्लेख करना है और इस पर संभावनाओं का मतलब इससे क्या विकास होगा, इन परियोजनाओं से कहाँ कहाँ फ़ायदा होगा और इसकी संभावनाएं से और बढ़ने से इसके क्या फ़ायदा, इसे लिखने। फिर छठा है, भारत एक कृषि प्रधान देश है, कृषि उत्पादकता तथा विपणन भारत कृषि व्यवस्था महत्वपूर्ण है। इस कथन के आलोक में कृषि विपणन प्रणाली का परीक्षित परीक्षण करें। तो मतलब क्या है, कृषि प्रधान तो देश है ही है, लेकिन कृषि उत्पादकता जो कितना उत्पादन होता है और विपणन जो मार्केट है भारतीय कृषि व्यवस्था में कितना महत्वपूर्ण, इस और जो इस कथन इस कथन के आलोक में जो कृषि विपणन प्रणाली का है जो कि आपको इवेलुएट करना है। फिर सातवां क्या है, हरित क्रांति से आप क्या समझते हैं, हरित क्रांति की विशेषताएं, इसके प्रभाव तथा सीमाओं का वर्णन करें। प्रथम हरित क्रांति ने खाद्य समस्याओं के समाधान के साथ साथ जिन समस्याओं को जन्म दिया उसे द्वितीय हरित क्रांति के माध्यम से किस प्रकार दूर किया जा सकता है। पहले तो आप हरित क्रांति की से आप अब तक क्या समझते हैं, उसके बाद है इसका विशेषता क्या है, इसका प्रभाव और सीमाओं का लिखना है, क्योंकि बहुत छोटा लिखना बहुत लंबा नहीं कर सकते, क्योंकि प्रथम हरित क्रांति का जो है जो कि कई समस्याओं भी जन्म दिया उसके वर्णन करना है, और द्वितीय हरित क्रांति में इसे दूर किस प्रकार है जो कि किस हरित क्रांति के माध्यम से जो कि किस प्रकार दूर किया इसका वर्णन करना। फिर आठवां है पर्यावरण संरक्षण तथा सतत विकास में क्या संबंध है, भारत में आर्थिक समृद्धि तथा पर्यावरण क्षरण पर एक संक्षिप्त टिप्पणी लिखें। तो आपको पर्यावरण संरक्षण जो है और सस्टेनेबल डेवलपमेंट इसमें दोनों में क्या आपस में संबंध उसको लिखना है, और समृद्धि जो आर्थिक समृद्धि है इसे क्या और पर्यावरण क्षरण पर एक संक्षिप्त टिप्पणी भी लिखना है। फिर है नौवां, भारत की जननांकी लाभांश की स्थिति, इसके बावजूद अभी वैश्विक युवा विकास सूचकांक में भारत का निम्नतर स्थान है। इन संदर्भ में कौशल विकास कार्यक्रम तथा अन्य युवा विकास की बुनियादी व्यवस्थाओं का मूल्यांकन। तो आपको जननांकी लाभांश की स्थिति मतलब क्या हो गया कि युवा है जो कि जनसंख्या है जो कि काफ़ी ज़्यादा है भारत में, फिर भी है जो कि युवा विकास में इसका कम निम्नतर स्थान है। तो कौशल विकास कार्यक्रम जो आया है या अन्य युवा विकास की बुनियादी व्यवस्थाओं जो भी आया है युवाओं के लिए स्टार्टअप हो गया या तो उसका मूल्यांकन करना है कि कितना इससे फ़ायदा हुआ या घटा हुआ, कोई फ़ायदा नहीं हुआ, इसे लिखना आपको। फिर ग्यारह नंबर है पारिस्थितिकी तंत्र इकोसिस्टम की संकल्पना प्रस्तुत करते हुए इसके बायोटिक एबायोटिक तथा एनर्जी संगठन को एवं इसके कार्य प्रणालियों की विवेचना कीजिए। तो आपको इकोसिस्टम की संग मतलब कल्पना प्रस्तुत करते हैं इन तीनों को लिखना है। फिर बारहवा ग्रीन हाउस इफेक्ट क्या है, किस प्रकार ग्रीन हाउस गैसों का उत्सर्जन वैश्विक तापन की स्थिति उत्पन्न कर सकता है। तो आप लोग जानते हो किस तरह गर्मी पड़ रही है और इसका जो उत्सर्जन हुआ तो निश्चित ग्लोबल वार्मिंग की स्थिति हो, होगा तो बर्फ़ पिघलेगा और, और भी सारे कई उदाहरण उसको आपको प्रस्तुत करने होंगे। फिर तेरह है जैव विविधता के महत्व को रेखांकित कीजिए करते हुए इसके ह्रास के कारणों एवं संरक्षण के लिए किए जा रहे अंतर्राष्ट्रीय प्रयासों को बताएं। तो बायोडाइवर्सिटी के लिए क्या क्या चीज़ महत्व उसको रेखांकित करना मतलब आपको एक प्रकार का फिगर मान बनाना है। तो जितना आप फिगर इसका यूज करेंगे तो आपको ज़्यादा नंबर। अंतर्राष्ट्रीय प्रयास इसके लिए क्या क्या हो रहा है इसका संरक्षण और ह्रास का कारण भी लिखना है। फिर लास्ट क्वेश्चन क्या है चौदह, वेस्ट क्या है, मानव स्वास्थ्य और वातावरण पर इसके क्या प्रभाव होते हैं, कचरा प्रबंधन की तकनीकों का उल्लेख करें। तो आपको कचरा क्या है उसको बारे में लिखना है, फिर उसके पर क्या प्रभाव है स्वा मानव स्वास्थ्य और वातावरण पर, और जो बहुत सारे तकनीकी अब जो आगे सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट या कचरा प्रबंधन के बहुत सारे जो अन्य तरीके हैं उसको आपको वर्णन करना। तो इस तरह के प्रश्न आप अगर देखें तो इसी तरह के प्रश्न पिछले भी पूछे गए हैं और पूछे जाने की समय, क्योंकि अब स्ट्रीट लाइनिंग वाले क्वेश्चन जिस तरह बिहार नदी घाटी की परियोजनाओं को उल्लेख कर, ये सब क्वेश्चन है जो कि आपको बहुत कम मिलेंगे और नहीं के बराबर मिलेंगे, आपको लंबे लंबे ही क्वेश्चन मिलेंगे। और अगर आपने समझने में भूल कर दी या बहुत ज़्यादा जो कि लोग लिख से हट जाते हैं, लिखने के क्रम में भावावेश में आकर लिख से हट जाते हैं, तो आपको नंबर काफ़ी एवरेज मार्क्स मिलता है। अगर अगर ये सिलेबस चेंज नहीं, अभी तो चौंसठवीं का तो सिलेबस निश्चित रूप से, तो अड़तीस में आपको एवरेज जो मार्क्स है वो आपको बाईस तेईस है, और बहुत अच्छा आप लिखेंगे तो तीस मार्क्स मिलेंगे या बत्तीस पैंतीस भी मिल सकते हैं बहुत खुश हो जाने पर। लेकिन जो एवरेज मार्किंग होती है तेईस से पच्चीस ही होती है, और तो आपको एवरेज मार्क्स भी मिलेंगे।
तो निश्चित रूप से इसको है जो कि आप है पहले क्वेश्चन को समझे परीक्षा हॉल में और पहले तो प्रैक्टिस करें कि इस तरह के प्रश्न ही बीपीएससी में पूछे जाते हैं कि आपको स्ट्रेट लाइनिंग कोई नहीं रहेगा कि मूल अधिकार क्या है, इसका वर्णन करें। आपको इतना घुमा दिया जाएगा कि आप कहीं घूम गए तो आपको समझ में नहीं आएगा मैं इसमें लिखूँ क्या। तो इसी आप इसका GUESS QUESTION निश्चित रूप से लाने की संभावना है। तो इसी के साथ धन्यवाद।